Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक contravariant tensor के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले की वीडियो में हम लोगों ने contravariant tensor के फिजिक्स को समझा था, आज हम लोग यहाँ पे इसके मैथ्स को समझने वाले हैं एक बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल के साथ में। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, आपके डाउट जरूर क्लियर होंगे। तो चलिए सबसे पहले डिफिनेशन देखते हैं, फिर एग्जाम्पल से इसको अच्छे से क्लियर करते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई वेक्टर फील्ड ए है। वेक्टर फील्ड क्या होता है? जैसे कि मान लीजिए कोई फील्ड है हमारे पास और उसमें हर पॉइंट पे आप एक वेक्टर को एसोसिएट कर पा रहे हैं, तो उसको हम कहते हैं वेक्टर फील्ड। एक फील्ड है आपके पास, उसमें हर पॉइंट पे आप एक वेक्टर को एसोसिएट कर पा रहे हैं, तो उसको हम कहते हैं vector field. For example magnetic field, for example electric field. तो ये है आपका वेक्टर फील्ड का एग्जाम्पल। तो आपके पास वेक्टर फील्ड ए है और उसके कंपोनेंट हैं, वेक्टर फील्ड ए के कंपोनेंट है ए आई, मतलब ए सुपर स्क्रिप्ट आई। यहाँ पे देखिए contravariant tensor में क्या होता है, हम लोग इंडेक्स को ऊपर की तरफ लगाते हैं। जैसे ए लिखा हुआ है तो ए सुपर स्क्रिप्ट आई इस तरीके से लिखते हैं। इसको क्यों लिखते हैं मैंने पिछले वीडियोस में आपको डिटेल में बताया था। तो आप याद रखेंगे फिलहाल कि हम लोग ऊपर की तरफ इंडेक्स को लगाते हैं, जिसको हम लोग सुपर स्क्रिप्ट कहते हैं। तो हमारे पास वेक्टर फील्ड ए है, उसमें हमारे कंपोनेंट है A I and A bar I, इस तरीके से हमने लिखा। अब यहाँ पे देखिए कि हमारे जो ए, ए, ए आई है वो एक्स आई कोऑर्डिनेट सिस्टम में है और ए बार आई जो है वो X bar I coordinate system में है। ये अलग-अलग कोऑर्डिनेट सिस्टम में है और ये दोनों कनेक्ट होते हैं एक रिलेशन से, जिस, जिसको हम इस तरीके से लिखते हैं A bar I is equal to A J del X bar I upon del X J, इस तरीके से। तो यहाँ पे आपका contravariant tensor क्या होगा, तो contravariant tensor जो होगा ये वेक्टर फील्ड ए आपका contravariant tensor कहलाएगा। कब कहलाएगा? जब इनके कंपोनेंट कुछ इस तरीके से कनेक्टेड होंगे आपस में, तो ये वेक्टर फील्ड ए हमारा contravariant tensor कहलाएगा ऑफ रैंक वन। रैंक वन क्यों? क्योंकि यहाँ पे केवल एक इंडेक्स है, तो इसीलिए हम इसको रैंक वन कहेंगे। अब रैंक वन या फिर ऑर्डर वन, तो इसका मतलब ये है हमारा कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर क्या होगा, contravariant वेक्टर। तो जैसे contravariant वेक्टर की डिफिनेशन आती है तो आप इसको लिख के ऐसे आ जाएंगे अच्छे से। ये आपको समझ में आया कि क्यों ये होता है। अब देखिए ये हमारा वेक्टर फील्ड ए जो होगा वो होगा contravariant tensor of order one या रैंक वन, जिसको हम लोग contravariant वेक्टर भी कह सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से। और ये क्या होंगे, ए आई और ए बार आई क्या होंगे, ये दोनों हमारे कंपोनेंट होंगे, जिसको हम लोग कहेंगे contravariant वेक्टर के ये कंपोनेंट है in X I and X bar I coordinate system. ये तो बहुत ही सिंपल डिफिनेशन है, आप यहाँ पे अच्छे से समझ सकते हैं। अब हम लोग चलिए कुछ और डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे जो एक्स आई और एक्स बार आई है वो किस तरीके से कनेक्ट होंगे, वो हम इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए एक्स आई का मतलब क्या होता है, एक्स आई का मतलब होता है X one, X two, X three, इस तरीके से। यहाँ पे हमें मालूम है क्योंकि आई को हम क्या कर सकते हैं, वन टू एन सम कर सकते हैं। तो ये जो हमारा एक्स बार आई जो नया कोऑर्डिनेट आया है उसको हम लोग रिलेट कर सकते हैं ओल्ड कोऑर्डिनेट से। ओल्ड कोऑर्डिनेट से हम इस तरीके से रिलेट कर सकते हैं। तो आपको जैसे ये पूछ ले कि भाई हमारे कोऑर्डिनेट सिस्टम कैसे रिलेटेड है, तो X bar I is equal to X bar I X one X two dot dot X N, इस तरीके से रिलेटेड है। ये आपको समझ में आया।
contravariant tensor होता क्या है, ये तो हमारा फर्स्ट ऑर्डर के लिए हो गया। अब सेकंड ऑर्डर के लिए चलिए देख लेते हैं। तो सेकंड ऑर्डर के लिए सिमिलरली डिफिनेशन आपको पूरा का पूरा वैसे ही लिखना है, बस केवल आपको यहाँ पे क्या करना है, दो इंडेक्स आ जाएगा। यहाँ पे कितने इंडेक्स आ जाएंगे, दो। तो यहाँ पे दो इंडेक्स आ जाएगा, तो यहाँ पे भी दो इंडेक्स आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ट्रिक क्या है याद करने का, कि यहाँ पे जो इधर की तरफ होता है, जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड में होता है, वो हमेशा ऊपर की तरफ रहता है। देखिए यहाँ पे del x bar I del x bar J, और जो इस तरफ होता है वो हमेशा नीचे की तरफ होता है। तो इस तरीके से आप ट्रिक है याद कर सकते हैं अच्छे से contravariant tensor of second order का। अब चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, तब आपको अच्छे से क्लियर होगा। तो contravariant tensor का एग्जाम्पल क्या है, यहाँ पे आप देखिए, एक tangent vector of a parametric smooth curve, एक टेंजेंट वेक्टर जो होगा पैरामेट्रिक स्मूथ कर्व का वो एग्जाम्पल होगा, मतलब वो इस तरीके से ट्रांसफॉर्म होगा। अब देखिए कोई पैरामेट्रिक स्मूथ कर्व है, उसके ऊपर एक टेंजेंट वेक्टर है, तो उसको हमें पता करना है यहाँ पे, तो कैसे होगा ये, तो चलिए इसको पता करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक पैरामेट्रिक कर्व मान लेते हैं, चलिए यहाँ पे मान लेते हैं R T is equal to X one X two dot dot X N, जिसको आप लिख सकते हैं एक्स ऑफ टी। इस तरीके से हम लोग लिखते हैं पैरामेट्रिक कर्व को। तो यहाँ पे सिंपली आप लिख लीजिए आर इज इक्वल टू, यहाँ पे आप सिंपली लिख देंगे एक्स ऑफ टी, यहाँ पे आई इंडेक्स लगा दीजिए या फिर इसको लिख दीजिए एक्स आई, आप किसी भी तरीके से लिख सकते हैं। तो ये हमने लिखा है पैरामेट्रिक कर्व को, पैरामेट्रिक कर्व के इक्वेशन को। अब यहाँ पे देखिए हमें टेंजेंट वेक्टर कैसे निकालते हैं, ये हमने पैरामेट्रिक कर्व के इक्वेशन को लिखा, आपको क्लियर हुआ। तो टेंजेंट वेक्टर निकालने के लिए हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना रहता है बस। अब यहाँ पे जो टी है हमारा एक पैरामीटर है जो कि बिटवीन ए से बी के बीच में होगा ये। अब देखिए इसको हमें डिफ्रेंशिएट करना है, तो हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या पता चल जाएगा, हमारा टेंजेंट वेक्टर यानी कि T sub I, T superscript I. तो इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, T X I upon D T. बहुत ही सिंपल है। इसको हमने क्या किया, डिफ्रेंशिएट किया, तो हमें मिल गया D X I upon D T. अब हमें क्या करना है, सिंपली कोऑर्डिनेट सिस्टम को चेंज करना है। पहले हम लोग एक्स आई में थे, अब एक्स बार आई में आ जाइए। तो अब हम लोग आने वाले हैं X bar I coordinate system में। तो X bar I coordinate system में यहाँ पे क्या हो रहा है, चेंज इन कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो X one X two dot dot X N, इस तरीके से हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है। तो ये हमने निकाला है टेंजेंट वेक्टर किसमें, ये एक्स आई कोऑर्डिनेट सिस्टम में। किसमें निकाला है, एक्स आई कोऑर्डिनेट सिस्टम। अब हम लोग निकालना चाहते हैं X bar I coordinate system में। तो बहुत ही सिंपल है, इसको देखिए कैसे करेंगे। मैं यहाँ पे कर देता हूँ। तो यहाँ पे हो जाएगा टेंजेंट वेक्टर हमारा हो जाएगा T bar I is equal to हो जाएगा D X bar I and upon में डी टी। सिंपली इसको हमें डिफ्रेंशिएट कर देना है इस तरीके से। तो इस तरीके से हमने इसको डिफ्रेंशिएट किया। अब देखिए हम इसको किस तरीके से लिख सकते हैं। इसको हम लिख सकते हैं T, T bar I is equal to del X bar I upon del X S, और यहाँ पे भी हम लिख सकते हैं del X X upon D T. इस तरीके से हमने लिख दिया, केवल इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हम लोग इसको और अच्छे से लिख सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पे कुछ हमारा रिलेशन बन रहा है, तो ये देखिए T I is equal to जब D X I upon D T होता है तो हम इसको टी एस नहीं लिख सकते हैं, इसको जब इसको आप टी आई लिख सकते हैं तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, टी एस लिख सकते हैं। तो यहाँ पे D X bar I upon D X S और यहाँ पे हो जाएगा टी एस, जिसको आप सिंपली लिख सकते हैं T bar I is equal to T X and D X bar I T S X. बहुत ही सिंपल है। देखिए ये जो है आपका इक्वेशन आ गया, वो बिल्कुल इसी तरह से ट्रांसफॉर्म हो रहा है, देख सकते हैं आप, मैच करा सकते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो रहा है। contravariant tensor का फर्स्ट ऑर्डर का ये आपका एग्जाम्पल है। तो जैसे कि एग्जाम्पल आपका आ गया कि भाई आप एग्जाम्पल बताइए, तो टेंजेंट वेक्टर जो होता है हमारा contravariant tensor की तरह ही ट्रांसफॉर्म होता है under change of coordinates. Change of coordinate मतलब पहले हम एक्स आई में थे, अब एक्स बार आई में आए हैं, तो कुछ ये कॉन्ट्रा वेरिएंट की तरह ही ट्रांसफॉर्म हुआ है। तो आई होप आपको क्लियर होगा अच्छे से। इस वीडियो में इतना रखते हैं, आगे की वीडियोस में हम लोग और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक जैसे कोवेरिएंट वेक्टर्स को डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.